नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वागीश्वरी कक्षा में और मैं हूं प्रतिभा आर्या। दोस्तों, हम कौटिल्य अर्थशास्त्र का अध्ययन कर रहे थे। कॉलेज लेक्चरर एग्जाम के अंतर्गत कौटिल्य अर्थशास्त्र का हमें अध्ययन करना है। प्रथम विनयाधिकरण का प्रथम दस अध्याय हमें अध्ययन करने हैं। अब तक हमने चार लाइव कक्षा आकर के और पहले से लेकर नौवें तक अध्याय पढ़ लिए हैं। दसवां अध्याय हमारा बाकी था। इस अध्याय को हम पढ़ करके और इसके प्रश्न उत्तरों को हम लाइव सॉल्व करेंगे, लेकिन इससे कि आपका समय अधिक ख़राब ना हो लाइव में, तो इसलिए मैंने सोचा कि जो एक मात्र अध्याय बचा है, दसवां अध्याय, इसे मैं आपको पढ़ा देती हूँ। इससे पहले कि हम जो दसवां अध्याय पढ़ें, हमारा जो नौवां अध्याय था मंत्री और पुरोहितों की नियुक्ति, इसमें कुछ सामान्य गुण हैं, इनके विषय में हम अध्ययन कर लेते हैं। दोस्तों, वागीश्वरी पर कॉलेज लेक्चरर संबंधी सारे दर्शन, काव्यशास्त्र, व्याकरण, साहित्य सभी के वीडियो मौजूद हैं। जो भी व्यक्ति आज पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, उन वीडियोस को जाकर के देखें। आपके कॉलेज लेक्चरर के पाठ्यक्रम में पूरी तरह से आपके लिए उपयोगी साबित होंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो आइए बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं। इसके नवे अध्याय जो है दोस्तों, इसको हम एक बार फिर से थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए, इसमें मंत्री और पुरोहितों में कौन से गुण होने चाहिए ये बताते हैं यहाँ पर कि जानपदो अभिजातः स्ववग्रह कृतशिल्पशः चतुष्मान प्राज्ञो धारयिष्णुर्दक्षो वाग्मी वाल प्रगल्भः प्रतिपत्तिमान उत्साह प्रभावयुक्त क्लेशसः शुचिर्मैत्रो दृढ़भक्ति शील बल आरोग्य सत्वयुक्त स्तंभ चापलहीन संप्रियो वीराणाम अकर्ता इत्यमात्य संपत्ति। यानी कि अमात्य के ये सारे गुण हैं जिनको मैं समझने समझाने की आवश्यकता नहीं है, ये सारे गुण होने चाहिए। एक गुण जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि इन्होंने पहले शब्द में कह दिया है, वर्तमान में भी कोई भी राष्ट्रपति बनता है उसकी पहली शर्त है कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए। ये क्या कहते हैं कि जानपदो यानी कि अपने जनपद यानी कि अपने देश का निवासी होना चाहिए, यानी कि उसका <coughs> जन्म वहीं होना चाहिए। तो नागरिकता यहाँ पर आ गई। अभिजात यानी कुलीन होना चाहिए। कुलीन कौन होता है? जिस पर कोई भी केस नहीं होता है। तो पहले के ज़माने में भी मंत्री बनने के लिए ये सारी चीज़ें आवश्यक होती थी। और इसके अतिरिक्त उसे चाहे वो खुद कलाओं से में निपुण ना हो, लेकिन शिल्प कला आदि का मर्मज्ञ होना चाहिए। पहचान, आँख नज़र तो होनी चाहिए कि उसे कला को पहचान सके। प्रज्ञा यानी बुद्धिमान होना चाहिए। दक्ष वाग्मी प्रगल्भ तो आप समझते ही हैं, प्रगल्भ का अर्थ होता है दबंग होना, और वाग्मी यानी कि वाक्पटुता अच्छी हो, ये राजनेता हो और बोलना ना जाने तो उसकी राजनीति कम चलती है। ठीक है, तो प्रभावयुक्त भी होना चाहिए। शुचिर का अर्थ है यहाँ पर उसकी पवित्रता होनी चाहिए, यानी कि देश के प्रति उसकी भावना होनी चाहिए, सिर्फ राज करने की नहीं। इस प्रकार के जो भावों से जो युक्त होता है उसे मंत्री नियुक्त करना चाहिए। ये एक साधारण सा मैंने आपको रिपीट कर दिया, यद्यपि हम नौवां पाठ पढ़ चुके हैं, ठीक है। और इसके अंतर्गत और इसके अन्य गुणों को बताते हुए अगले में कहते हैं इस पैराग्राफ में ये तेषां जनपद अभिजन अवग्रहम च आप्ततः परीक्षेत समान विद्येभ्य शिल्पम शास्त्र चक्षुष्मता च आदि आदि। इसमें ये कहना चाहते हैं कि जितने भी सारे गुण हैं उन सारे गुणों में से यदि ऐसा कोई व्यक्ति है जिसमें आधे गुण न हो वो तो है निम्न स्तर का मंत्री, और ऐसा कोई मंत्री जिसमें एक बटा चार गुण न हो वो है मध्यम मंत्री। और आप जानते हैं कि उपरोक्त सारे जितने भी गुण गुनाए गिनाए हैं वे सारे ही मंत्री हो जाते, उसके अंतर्गत गुण होते हैं, तो उसको प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाता है। जैसा कि वर्तमान में हम देखते हैं, वर्तमान में जो हमारा प्रधान होता है वो कैसा होता है, समकक्षों में श्रेष्ठ। यही पढ़ते हैं आप राजनीति विज्ञान में, समकक्षों में श्रेष्ठ होता है, उसी को हम प्रधान सेवक यानी प्रधानमंत्री नियुक्त करते हैं। तो आगे बात समझ में, जितने भी नौवें अध्याय के अंतर्गत मंत्री और पुरोहितों की नियुक्ति के संबंध में गुण दिए गए हैं उनमें से पूरे पूरे गुण होंगे तो प्रधानमंत्री, उससे कम गुण हो, गुण होंगे तो कैबिनेट मंत्री, और उससे भी कम होंगे तो फिर उनको स्वतंत्र प्रभार वाले वैसे मंत्री बना देंगे, ठीक है। इसके बाद देखते हैं इसके अंतर्गत और भी ये कहते हैं कि राजा जितने भी सारे गुण होते हैं तो मंत्री का जो निवास स्थान है उन पर गुप्तचर इत्यादि के द्वारा पता लगवा ले कि भाई सच में ये जो कह रहा है और जिन गुणों को ये दिखा रहा है, कभी-कभी गुण दिखाए जा सकते हैं भले उसमें हो या ना हो, ठीक है। अब जब रैलियां चलती है चुनाव की, उसमें हम ऐसे कई सारे गुण देखते हैं जो वास्तव में उनमें नहीं है। दया, सहिष्णुता और एक कहते हैं सिंपलसिटी जैसे गुण उनमें होते नहीं हैं, लेकिन वो चुनाव रैली में दिखाते हैं। तो उनका पता कर ले गुप्तचर इत्यादि के माध्यम से कि सच में है या गलत है, ठीक है। अब राजा जो है उसके पास तीन प्रकार की नज़र होती है। देखो ये कहते हैं कि प्रत्यक्ष परोक्ष अनुमेया ही राजवृत्ति, यानी कि जो राजा की आंखें हैं, नज़रें हैं, तीन प्रकार से किसी भी व्यक्ति का परीक्षण करती है। एक तो प्रत्यक्ष, जब वो राज्यसभा में होता है तब, एक परोक्ष यानी गुप्तचरों के द्वारा, ठीक है, और एक तीसरे प्रकार का होता है उसे कहते हैं अनुमान। अनुमान कैसे लगाएंगे, उसके आ, उसका जो हाव भाव है, उसका आंगिक और वाचिक चेष्टाएं हैं, काम करने का तरीका है, बात को कहने का निष्पक्ष होकर के कहने का तरीका है, किसी भी निर्णय में अपने विचार रखने का तरीका है, इन सभी से योग्य राजा अनुमान लगा लेता है कि कौन व्यक्ति किस प्रकार का आचरण करेगा, ठीक है। ये तीन प्रकार राजा के बताए हैं इसमें, इसमें जिसके माध्यम से किसी भी मंत्री की परीक्षा की जा सके, ठीक है। इसके बाद कहते हैं कि देखो, किसी भी व्यक्ति के जो कार्य की परीक्षा होती है, इसमें ये बताया गया है, एक समराइज करके मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, किसी भी व्यक्ति के कार्य की परीक्षा तब होती है जब वो कार्य करके दिखाए। एक तो व्यक्ति का बायोडेटा हम पढ़ते हैं और एक ऐसा व्यक्ति है जिसने कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं ली, लेकिन फिर भी अपने कार्य में उसकी दक्षता होती है। तो इन दोनों ही प्रकार से बहुत आवश्यक है। वर्तमान समाज में हम उनको कक्षा नहीं देखते कि कोई एक मिनिमम लिमिट नहीं है कि कम से कम कितनी कक्षा पढ़ा होना चाहिए व्यक्ति है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो कई निरक्षर व्यक्ति भी बन जाते हैं, लेकिन इन्होंने क्या कहा, हो सकता है वो कई पोथियां पढ़ करके आया हो, लेकिन व्यवहारिक रूप में उसके कार्य के द्वारा उसके दक्षता की जांच राजा करता है, ठीक है। उसके बाद उसे कोई विशेष जानकार जो उनकी भूमिका है वो निर्धारित करता है, ठीक है। इसके बाद देखो मुख्य जो बात थी वो इसमें बता दी गई है, ठीक है। और इस प्रकार का जो अमात्य वो नियुक्त करता है वो क्या करता है कि जो राजकीय कार्य होता है उसको अकेला एक राजा हैंडल नहीं कर सकता, इसलिए अपने आसपास बहुत सारे मंत्री रखते हैं। एक एक विभाग की रिपोर्टिंग वो अपने अपने करते हैं और जो प्रधान राजा जो होता है वो उन सभी विभागों के पास जा कर के उनके प्रबंधन को देखता है, निरीक्षण करता है, उन पर नज़र रखता है, ठीक है। तो इस प्रकार से अमात्य जो होते हैं, ये देखा जाए तो परोक्ष रूप से राजा के द्वारा जितने भी आदेश दिए गए हैं उनका सच में पालन करवाता है। अब आते हैं दसवें अध्याय पर। इस दसवें अध्याय के अंतर्गत क्या है, अमात्यों की परीक्षा। क्या है ये अमात्य यानी कि मंत्री जो है, अमात्य परीक्षा। यद्यपि पिछले पाठ में इतना तो बता दिया गया था कि जो राजा है वो अपने जितने भी लोग हैं उनकी गुप्त पुरुषों यानी कि गुप्तचरों के द्वारा परीक्षा करवाए, ठीक है। यहाँ तक कि उन्होंने ज्योतिष वगैरह पुरोहित कैसा हो इसके विषय में भी बता दिया था नवे अध्याय के अंतर्गत ही कि भाई अपने वेद वेदांगों का जानकार हो और उसने आज से पहले जो भी देवी मानुषी कार्य किए थे उनका वो प्रयोग कर चुका हो, सब प्रकार की बात बता दी। लेकिन जो सच में सत्य अर्थों में जो मंत्री बन गया है उसकी परीक्षा कैसे करें, इस विषय में कहते हैं। सबसे पहले कहते हैं मंत्री पुरोहित सखा सामान्येषु अधिकरणेषु स्थापित्वा अमात्यान उपाधि भी शोषयेत शोधयेत। ये क्या कहते हैं कि साधारण अधिकार पदों पर जो अमात्य नियुक्त करके मंत्री और पुरोहित सहित जो राजा है उसकी मन की पवित्रता और गुप्त रीति से किया करे, इस प्रकार से शोधयेत यानी संशोधित करे, देखे कि सच में क्या वो मेरे प्रति इस प्रकार से ईमानदार है। फिर कहते हैं कि पुरोहितम पुरोहितम अज्ञायम याजनम अध्यापने नियुक्तम आमृष्यमाणम राजाम आ अवक्षिपेत, यानी कि ये कहते हैं कि जो कोई राजा है ना वो क्या करे कि जो नीचे कुल में उत्पन्न हुआ है कोई व्यक्ति, अस्पृश्य जिसे कहते हैं, पुराने ज़माने में जो होते थे, व्यक्ति के यहाँ जाकर के, शूद्र के यहाँ जाकर के कहे कि भाई यहाँ पर आपको यज्ञ करवाना है, अमात्य से कहे, ठीक है, और उसे पढ़ाने के लिए पुरोहित को नियुक्त करे। जब पुरोहित इस बात से अगर रुष्ट हो जाए तो उसको अपने अधिकार से गिरा देना चाहिए। यानी कि प्राचीन भारत में, यानी कि मौर्यकालीन भारत में भी अस्पृश्यता नहीं थी। क्या नहीं थी? अस्पृश्यता, ठीक है ना। उन्होंने क्या कहा, ऐसा कोई भी व्यक्ति जो नीच कुल के यहाँ पर, ऐसा कोई भी पुरोहित जिसे कहते हैं, ऐसा कोई भी पुरोहित जो ये कहे कि मैं नीच कुल में जाकर के यज्ञ यजन नहीं कराऊंगा तो राजा उसको तुरंत अधिकार से हटा देवे, ठीक है। फिर कहते हैं अगला कि स सत्रिभिः शपथपूर्वकम एकैकम अमात्यम उपा उपजापयेत अधार्मिकोऽयं राजा साधुर्धार्मिक अन्ययं तस्य तत्कुलनीनं कुलीनम् अपरुद्धं कुल्यम एक प्रग्रहं सामन्तम् आटविकम् औपपादिकं वा प्र प्रतिपादयामः सर्वेषाम् एतद् रोचते कथं वा तव। यानी कि ये दूसरे प्रकार का प्रलोभन है। तो ये क्या कहते हैं कि जो क्षत्रिय होते हैं, यानी कि गुप्तचर का कार्य करने वाले जो पुरुष और स्त्रियां होते हैं ना, क्षत्रिय में दोनों आ जाते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों, जो ऐसे गुप्तचर होते हैं जिसके द्वारा राजा के चक्षु जो कहे जाते हैं, उनको क्या कहें कि उनको बिल्कुल विश्वास में लेकर के एक एक को अमात्य को राजा से अलग कर दें, करके देखें एक बार कि देखो ये जो राजा है ना, ये धार्मिक नहीं है, ठीक है, इस ही के वंश में उत्पन्न कोई दूसरा व्यक्ति है, चलो ऐसा करते हैं सब मिलकर उसको राजा बना देते हैं, समीप में ही कोई सामंत है ऐसा, ये कह रहे हैं ना प्रग्रहम सामंतम आटविकम औपविकम च, ठीक है, कोई सामंत है, आटविक कहते हैं जंगल में रहने वाला कोई व्यक्ति, हम सब मिलकर के निश्चय कर लें और उसको राजा नियुक्त कर दें, ठीक है। प्रत्याख्याने शुचि इति धर्म उपधा, यानी कि अगर कोई भी यह बात सब लोगों को अच्छी लगी है तो क्या कहते हैं, सर्वेषां में तद रोचते, सबको ये बात अच्छी लगी है। फिर ये कहते हैं कि कथम वा तव, बताओ तुम बताओ तुम क्या कहते हो इस बारे में, ठीक है, इस प्रकार से पूछे तो अब तुम बताओ तुम्हारी क्या सम्मति है। यदि इस बात का वो समर्थन करते तो वो शुचि यानी कि पवित्र हृदय समझा जावे। क्यों? क्योंकि धर्म के आधार पर वो राजा को भी नहीं छोड़ने वाला था, ठीक है। ऐसे व्यक्ति को अपनाना है क्योंकि ये ऐसा अमात्य है कि राजा के भी अधार्मिक होने पर उसको भी पदच्युत करने से नहीं पीछे हटता है, ठीक है। फिर कहते हैं जो सेनापतिर सेनापतिर सत्प्रतिग्रहणात् प्रक्षिप्तः सत्रिभिर् एकैकम अमात्यम उपजापयेत लोभनीयेन अर्थेन राजविनाशाय सर्वेषाम एतद् रोचते तव किम। यानी कि फिर दूसरी बार उसको पैसे का लालच दें। क्या कहें कि कोई भी अपूज्य व्यक्ति का सत्कार करने के लिए सेनापति से कहें और इस बात को यदि सेनापति जब रुष्ट होने लगे तो राजा पूर्वोक्त रीति से इसका तिरस्कार कर दे। यदि कोई ये कहे ठीक है, तो इस प्रकार से कोई सेनापति से जाकर के ऐसे बोले कि भाई ऐसा करो, मैं तुम्हें पैसा देता हूँ, जाओ राजा को मार के आ जाओ, ठीक है। और वो मान लो इस बात पर बहुत गुस्सा होता है कि ऐसे कैसे तूने हमारे राजा के लिए कह दिया है, इसका मतलब वो पवित्र हृदय है। देखो राजा को पैसे की बात आने पर भी छोड़ता नहीं है, ठीक है। तीसरी बात कहते हैं, परिव्राजिका लप्त विश्वासा अंतःपुरीकृत सत्कारा महामात्रम एकैकम उपजपेत राजा महिषी त्वाम कामये कामयते इति समागम उपाया महान अर्थश्च ते भविष्यति इति। अब कोई व्यक्ति ना तो धर्म की बात मान रहा है ना अर्थ की बात मान रहा है, तो तीसरी चीज़ होती है काम, जिसके वशीभूत समस्त दुनिया है। तो ऐसे में क्या कहे, उसको किसी गुप्तचर के द्वारा क्या कह करके किसी भी सेनापति को भिजवाए, ये कहे कि जो अंतःपुर में रानियां हैं ना, ये आपकी कामना करती हैं, इसलिए ऐसा कहो मैं आपको पैसे देता हूँ, आप उनसे मिलकर आओ, क्योंकि वो आपको बुलाती हैं। यानी कि राजा की जो स्त्री है, पटरानियाँ हैं, अंतःपुर में रहने वाली अन्य और स्त्रियाँ हैं, उनके विषय में किसी सेनापति से कह दे और ये कहे कि भाई अब मैं आपको पैसे भी दूंगा, क्या करूँगा, मैं आपको पैसे भी दूंगा, ठीक है, और वो जो रानियाँ हैं वो आपके समागम की इच्छा करती हैं। यदि ऐसे में कोई भी व्यक्ति रुष्ट होता है, समझो वो राजा का सच्चा हितैषी है, जो कि राजा की पत्नी है उनको अपनी प्रजापालक माता के समान समझता है। प्रहवणम निमित्तिको एको अमात्य सर्वान अमात्यान आह्वाह्येत। ये क्या कहते हैं कि जितने भी प्रवहण किसे कहते हैं, ये जो नौका इत्यादि नौकायन वगैरह होते हैं, या सै, जैसे सैर करने के बगीचे वगैरह हों, या नौकायन हो, या शिकार खेलने जैसी जगह हो, तो कोई भी एक अमात्य अन्य सारे अमात्यों को वहाँ पर इकट्ठा कर ले। अगर राजा उनके इस कार्य से अपने उद्वेग को दिखाकर उन सब पर मतलब जुर्माना लगा दे और पद से उतार दे, उसका अपमान करे, तदंतर राजा से पहले अपकृत हुआ कपटवेशी छात्र अर्थ और मान से तिरस्कार एक एक अमात्य के पास जावे और राजा इस प्रकार से उसे भिन्न करावे। यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति है सबके सामने, जैसे कि पुराने ज़माने में होता था या रानी लक्ष्मीबाई के समय होता था, उनके खुद के ही जो पुरोहित इत्यादि मंत्री थे उनको सभा में जो महारानी है उनके तिरस्कार होने पर छुप करके उनके वैरी बन गए, उनके शत्रु बन गए। इस प्रकार से यदि किसी अमात्य को अपकार अपकृत करके निकाल दें और सारे मंत्रियों को इकट्ठा करके वो राजा को मारने की सोचे, और ऐसे में हर एक मंत्री जाकर के और ये कह दे कि नहीं हम अपने राजा को नहीं मारेंगे, तो फिर उसे भय भय वाली उपदा से, यानी कि भय का परीक्षण करके और ये कहें कि या तो आप राजा को मार दो या मैं आपको मार दूंगा। तो इस प्रकार की परीक्षा भी करने पर जब कोई सफल हो जाए, इसका मतलब वो अच्छा मंत्री है, ठीक है। तो सब प्रकार से उन्होंने कर करके देख लिया, ठीक है। अब कहते हैं फिर कहते हैं तत्र धर्म उपदा शुद्धान धर्मस्थीय कंठ शोधनेषु कर्मसु स्थापयेत, अर्थ उपदा शुद्धान समाहर्त्री समनिधात्री निचय कर्मसु काम उपधाम शुद्धान बाह्य अभ्यंतर विहाय रक्षासु भय उपधान शूद्रान आसन्न कार्येषु योजयेत। ठीक है, कार्येषु योजयेत यानी कहने का अर्थ ये है कि जो व्यक्ति जिस जगह उपयुक्त माना गया है, ठीक है, उसे उसी जगह उसी कार्य में लगा देना चाहिए। कैसे लगाएंगे? जो धर्म की उपदा यानी कि धर्म के माध्यम से जो पवित्र पाया गया है उसे धर्मस्थ का काम दिया जाए, ठीक है, धर्म से संबंधित काम दे, कंटक शोधन का काम दे, ठीक है। और जो अर्थोपधा यानी कि जो पैसे के वशीभूत होकर के काम नहीं करता उसे कहाँ पर बिठाते हैं? आप जानते हैं कि जो थोड़ा निर्मोही व्यक्ति होता है ना, उसे हम गल्ले पर बिठाते हैं अगर किराना की दुकान है तो। तो इसी प्रकार से जो कर का इकट्ठा करता है उसे कहाँ पर बिठाएंगे, कब बिठाएंगे? जब वो अर्थ में हमको शुद्ध मिला है, यानी पैसे के लेन देन के मामले में जो अगर बहुत ही क्या प्रभावी है और साथ ही क्या है कि बहुत ही ईमानदार है, उसको ऐसी जगह सन्निहर्ता यानी कि कर को इकट्ठा करने के काम में लगा देंगे उसे। इसी प्रकार से जो कामोपधा यानी कि इच्छाएं सारी बाहर भीतर से पवित्र हो चुका है, ऐसा स्थान, ऐसे व्यक्ति को जो राजकीय क्रीड़ा स्थान है, राजकीय क्रीड़ा स्थान जहाँ पर आकर के स्त्रियाँ खेलती हैं, नौका विहार करती है, वहाँ वहाँ पर काम में लगा दें, ठीक है। इसके अतिरिक्त इस प्रकार से जो अंदर बाहर से शुद्ध पाए व्यक्ति हैं, जिनका भय भी चलता है, टेरर, जो दबंग आदमी है, ऐसे व्यक्ति को रक्षा कार्यों में नियुक्त कर दें। तो अपनी अपनी योग्यता के अनुसार सभी मंत्रियों को लगाए, वर्तमान में भी ऐसा ही होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से ये क्या कहते हैं कि भय उपदा शुद्धान कार्यसु योजयत, ठीक है, सर्वोपधा शुद्ध मंत्र मंत्रिणा कुर्यात, ठीक है। और जो सब तरह से परीक्षा किए गए हैं उन्हें खान, लकड़ी आदि, जंगल आदि, हाथी के जंगलों में परिश्रम अधिक करना पड़ता है ना, वहाँ पर उनका काम है, ठीक है। ना तो उन्हें धर्म अर्थ काम किसी की भी कोई विशेष चिंता नहीं है, बस वो मेहनत करते हैं, मेहनत कश हैं। तो ऐसे व्यक्तियों को कहाँ लगाए, जो खोदने का कार्य होता है खनिज वाला, उसमें लगाए, लकड़ी इकट्ठा करने के लिए, हाथियों को चराने के लिए, ऐसे काम में लगाए, ठीक है। उसके बाद कहते हैं ये त्रिवर्ग भय संशुद्धान अमात्यान स्वेषु कर्मसु अधिकुर्याद यथा शौचम इत्य आचार्य व्यवस्थिता। ये कहते हैं कि ये जब सब आचार्यों ने व्यवस्था की है कि धर्म, अर्थ, काम और भय के द्वारा परीक्षा किए हुए जितने भी ये अमात्य हैं ना, चारों प्रकार से, त्रिवर्ग यानी कि धर्म, अर्थ, काम और भय, इन तीनों से जो संशुद्ध व्यक्ति है उनकी पवित्रता के अनुसार उनको कार्य पर अधिकुर्याद शोच इत्य आचार्य व्यवस्थिता, जो व्यक्ति जहाँ पर उपयुक्त माना गया है वहाँ पर उसको लगा दे। फिर कहते हैं न त्वेव कुर्याद आत्मानं देवीं वा लक्ष्मी लक्ष्मीश्वर शोच हेतुरमात्यान एतत् कौटिल्य दर्शनम। आचार्य कौटिल्य का तो अपना ये सिद्धांत है कि राजा अमात्यों की परीक्षा के लिए आत्मनम देवी अपनी देवी महारानी या अपने आप को या स्वयं को कभी भी बीच में न लाए, ठीक है, ऐसा कौटिल्य कहते हैं। देखो पर, वो क्या कहते हैं कि गुप्तचरों के माध्यम से तो आप परीक्षा करो, लेकिन क्या करो, स्वयं बीच में आओ ही मत, ठीक है। फिर कहते हैं न दूषणम अदुष्टस्य विषयेण एव अम्भसश चरेत कदाचिद ही प्रदुष्टस्य न अधिगम्येषु भेषजम। ये क्या कहते हैं कि क्योंकि कोई भी दोष रहित अमात्य छल मिश्रित गुण जो गुप्त रीतियां हैं, ठगे जाने से कभी-कभी, जैसे कोई ऐसा व्यक्ति है, मान लो कोई अमात्य है जिसकी परीक्षा कर रहे हैं और उसे पता भी लग गया कि यार मेरे को ये एग्जामिन कर रहा है, किसी भी तरह से मेरी निगरानी कर रहा है, उसे गुस्सा आ जाए, वो राजा को ही जहर पिला दे, महारानी को जहर पिला दे, ठीक है। तो इस प्रकार से राजा को और महारानी को इस प्रकार की परीक्षाओं से बिल्कुल दूर रहना चाहिए, ठीक है। फिर कहते हैं कृताच कलुषा बुद्धिर उपधाबी चतुर्धा न अगत्वा अंतम निवर्तेत स्थिता सत्ववताम धृतो। ये कहते हैं छल पूर्वक जो गुप्त उपाय हैं, भेद को प्राप्त कराई हुई धीर पुरुषों की बुद्धि निश्चित अभिप्रेत फल को प्राप्त किए बिना फिर विराम नहीं लेती। कहने का अर्थ ये है कि किसी सज्जन व्यक्ति को छेड़ देना एक बार, ठीक है, वो बुद्धिमान भी है, काम भी करता है, नीति निपुण भी है, और फिर भी उसके ऊपर अगर कोई नज़र रखे ना, कोई बहुत ज़्यादा का, काम करने वाला इंसान है और उसको फिर कोई ज़्यादा खींचातानी करे तो वो इतना बिगाड़ करके रखता है कि कोई भी आकर के उसको सही नहीं कर सकता। तो इस प्रकार से उसको फ्रस्ट्रेट ना करें, उसको इतना बेचैन ना कर दें कि वो आपका सारा काम बिगाड़ दे, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं कि राजा को इन सारी चीज़ों से दूर रहना चाहिए। फिर कहते हैं तस्मात् बाह्यम अधिष्ठानं कृत्वा कार्ये चतुर्विधे शोच अशोचम अमात्यानां राजा मार्गे सत्रिभी। यानी कि चारों प्रकार से जो गुप्त उपाय हैं, राजा किसी भी बाह्य वस्तु को लक्ष्य बना सकता है। यानी कि ये जो चार प्रकार बताए हैं कि भाई किस किस प्रकार से हम उनको, उनकी परीक्षा कर सकते हैं, इन परीक्षाओं के माध्यम से अपने अपने जो अमात्य हैं और मंत्री हैं, इनकी नियुक्ति उसको करनी चाहिए, इस प्रकार से वो कहते हैं। तो इस प्रकार कौटिल्य अर्थशास्त्र आज हमारे पाठ्यक्रम के अनुसार समाप्त होता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। अपने मित्र जो संस्कृत का अध्ययन करना और कराना चाहते हैं उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। आपको मेरे वीडियो संस्कृतम नाम के फेसबुक पेज पर और वागीश्वरी प्रतिभा शर्मा नाम से टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आज के लिए इतना ही दोस्तों। इसके प्रश्न उत्तरों के साथ लाइव कक्षा कल ठीक नौ बजे आपके साथ मिलेगी। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।